दोस्तों, क्या आप एक कॉइन कलेक्टर हैं? आप घर बैठे मंगवाना चाहते हैं अपने कलेक्शन के लिए रेयर वैल्यूएबल कॉइन्स और नोट, तो अभी के अभी जाके डाउनलोड करें कॉइन बाजार एप्लीकेशन को या विजिट करें Coinbazzar Website पर। ये बेस्ट प्लेटफॉर्म है जहां से आप अपने कलेक्शन के लिए रेयर वैल्यूएबल कॉइन्स और नोट मंगवा सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूं कॉइन बाजार एप्लीकेशन और वेबसाइट का, जाकर विजिट करें और घर बैठे मंगवाएं अपने कलेक्शन के लिए रेयर वैल्यूएबल कॉइन्स और नोट।
नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल iconic India में। और दोस्तों, जैसा कि आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये है एक रुपए के बड़े वाले कॉइन, बिग कॉइन, जिनको दब्बू कॉइन भी कहा जाता है। और इस तरह के एक कॉइन आठ ग्राम वजन के होते हैं कॉपर निकल के, और ये सन उन्नीस सौ पचहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी तक ढाले गए थे भारत की अलग-अलग मिंट से। बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होता है इन सिक्कों को लेकर, क्योंकि वो सोचते हैं कि सिक्का चालीस पैंतालीस साल पुराना है तो ये सिक्का काफ़ी ज़्यादा रेयर होगा, वैल्यूएबल होगा। जैसा कि आप मेरे एग्जीबिशन के अलग-अलग ब्लॉग देखते रहते हैं, तो एग्जीबिशन के ब्लॉग में मैं ये सारी चीज़ें ऐड नहीं कर पाता हूँ, इन सिक्कों की वीडियो नहीं बना पाता हूँ जो सब्सक्राइबर्स मेरे पास लेकर आते हैं, क्योंकि मैं वो वीडियो बनाता हूँ जो खास होती है, जिससे थोड़ी जानकारी अच्छी मिले। और अभी जैसा जल्दी में आपने देखा होगा कि भोपाल एग्जीबिशन के ब्लॉग ऐड, अ, कर रहा हूँ, मैं चैनल पर एक एक करके अपलोड कर रहा हूँ। और उससे पहले मैंने दिल्ली की दो अलग-अलग एग्जीबिशन के ब्लॉग भी चैनल पर दिखाए। तो जहां भी मैं गया एग्जीबिशन में, वहां पर ऐसे एक रुपए के सिक्के मुझे देखने को मिले सब्सक्राइबर्स के द्वारा, कैसे ये सिक्के बिकवा दीजिए, ये सिक्के पुराने हैं, सिक्के महंगे होंगे काफ़ी ज़्यादा। और सोशल मीडिया पे आपने देखा होगा कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी चलती है कि ये सिक्के रेयर है, वैल्यूएबल है, तो बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं इन सिक्कों को लेकर। और ऐसी जो आर्टिकल चलते हैं तो उससे बहुत सारे लोग भ्रमित हो जाते हैं कि एक रुपए के जो बड़े सिक्के हैं ये काफ़ी ज़्यादा महंगे बिकते होंगे, क्योंकि चालीस पचास साल पुराने हैं, अब तो दिखते नहीं हैं, हमारे दादा के समय के सिक्के रखे हैं ये। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, इनमें कुछ सिक्के खास और वैल्यूएबल है जो वीडियो में अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ। और जैसे मैंने बताया कि ये सन उन्नीस सौ पचहत्तर से लेकर उन्नीस सौ बयासी तक ढाले गए, लेकिन सभी सिक्के कॉमन है। तीन से चार रुपए का एक सिक्का होता है अच्छी कंडीशन का। अब इन्हीं में मैं आपको रेयर वैरायटी दिखाने वाला हूँ। ये वीडियो आप ध्यानपूर्वक देखिए, ये वीडियो आप ही के फायदे के लिए मैं बना रहा हूँ, मेरा इसमें कोई भी लाभ नहीं है। मैं वीडियो इसलिए बनाता हूँ ताकि आपके घरों में जो सिक्के पड़े हैं कम से कम आपको उनकी सही जानकारी तो मिल जाए। काफ़ी बार अच्छा और दुर्लभ सिक्का जानकारी के अभाव में लोग सस्ते में बेच देते हैं, फिर बाद में कोई वीडियो देखते हैं तो वो सोचते हैं कि अरे यार मेरे पास तो ये बहुत सारे सिक्के थे, मुझे अपने सिक्कों में ये देख लेना चाहिए था, क्या कोई एरर तो नहीं है, कोई एज वैरायटी तो नहीं है, कोई रोटेशन तो नहीं है, या कोई म्यूल कॉइन तो नहीं है। तो अब मैं जो सिक्के दिखाने वाला हूं वो आप ध्यानपूर्वक देखें। इन सिक्कों को साइड में करते हैं, कुछ सिक्के और देख लेते हैं। अब ये सिक्का देखें आप, ये भी सेम ऐसा ही सिक्का है, आठ ग्राम वजन का, बिग कॉइन। लेकिन इसकी एज काफ़ी ज़्यादा खास है। मैं इसकी एज आपको दिखाता हूँ। ये देखें, फुल रेडेड एज। बाकी सभी सिक्कों की एज आप देखेंगे, इन सभी सिक्कों को मैं उठा लेता हूँ। ये देखें, अब सबसे ऊपर मैंने रखा है रीडेड एज वाला सिक्का। एक बार इन सभी सिक्कों की एज आप देख लें। ये देखें, तो नीचे के जो चार सिक्के हैं उनमें सिक्योरिटी एज, लेकिन जो ऊपर वाला सिक्का है उसमें रीडेड एज देखने को मिल रहा है। तो ऐसे ये रीडेड एज वाले सिक्के काफी ज्यादा खास होते हैं। और ये सन 1975 से 1982 की डेट में, किसी भी डेट में रीडेड एज वाले सिक्के देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि रीडेड एज वाले सिक्के भी ढाले गए लेकिन बहुत कम मात्रा में। तो अगर आपके पास काफी बड़ा लॉट है इस तरह के सिक्कों का, आठ ग्राम वजन का, तो उनमें रीडेड एज भी देखे। पाँच सौ रुपए से लेकर पंद्रह सौ रुपए तक कीमत होती है इस कॉइन की। अब मैं दूसरा एक खास सिक्का दिखाने वाला हूं इन्हीं वैरायटी में से। ये सन उन्नीस सौ पिचहत्तर का सिक्का है, बिग कॉइन, आठ ग्राम वजन का। लेकिन खास बात क्या है दिखाता हूं। ये देखें, जब हम इस सिक्के को ऐसे पलटते हैं, ये देखें, तो इसमें आ जाता है टू ओ क्लॉक रोटेशन, यानी कि ये डाई रोटेशन है। दोबारा देख ले, अभी सिक्का बिल्कुल सीधा है, लेकिन जब हम इस सिक्के को ऐसे घुमाते हैं, ये देखें, तो इसमें है टू ओ क्लॉक डाई रोटेशन, यानी कि इस सिक्के में रोटेशन है। तो ऐसे रोटेशन सिक्के भी देखने को मिल सकते हैं। एज वैरायटी, डाई रोटेशन, दो सिक्के मैंने दिखा दिए, दो वैरायटी दिखा दी इन्हीं सिक्कों में से दो रेयर वैरायटी। तो अब इन दोनों रेयर सिक्कों को भी साइड में रखते हैं। हाँ, रोटेशन सिक्के की कीमत मैं आपको बता देता हूं। ये देखें, तो इस रोटेशन सिक्के की कीमत तीन सौ रुपए से लेकर और लगभग सात सौ रुपए के बीच में। अब सबसे खास वैरायटी, ये दो सिक्के उठा लेता हूं मैं। ये है डाई वैरायटी, जिसको म्यूल डाई वैरायटी भी कहा जाता है या लाइन वैरायटी भी कहा जाता है। 1977, 1977 के ये दो सिक्के, वही बिग कॉइन है, आठ ग्राम वजन के। अब हम इनको घुमाते हैं, दोनों के अशोक स्तंभ देखें आप ध्यान से। इसकी एक सेपरेट वीडियो बनाने वाला हूं मैं, जिसमें मैं स्टेप बाय स्टेप एक एक बारीकी से सारी चीजें बताऊंगा, क्या कैसे पहचान करनी है उस लाइन वैरायटी की और क्या आपको देखना है। तो ये भी एक अच्छा कलेक्टेबल डाई वैरायटी, एक म्यूल कॉइन है। तो तीन वैरायटी मैंने आपको इन्हीं सिक्कों में से दिखाई। तो अगर आपके पास बहुत सारे ऐसे सिक्के हैं तो उनमें इस तरह के सिक्के भी मिल सकते हैं। कोई रोटेशन एरर, कोई डाई शिफ्टिंग एरर, तीन तो मैंने आपको दिखाई दिए हैं, एज वैरायटी एक तो, एक रोटेशन एरर और ये म्यूल डाई वैरायटी। तो अगर आप भी सर्कुलेशन से कुछ वैल्यूएबल खास सिक्के कलेक्ट करना चाहते हैं तो आपको थोड़ी स्टडी भी करनी पड़ेगी, तभी सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आएगी। मेरे कलेक्शन के ये सिक्के हैं, मैं तो सिक्कों पर स्टडी भी करता हूँ, एग्जीबिशन में जाता हूँ, पिछले 10-12 साल से कोइन का कलेक्शन भी कर रहा हूँ। मुझे तो अच्छा लगता है कोइन पर स्टडी करना, कोइन को बारीकी से समझना, उनकी डाई वैरायटी, एज वैरायटी, कोई रोटेशन एरर, ऑफ सेंटर एरर, ये सारी चीज़ें समझने में अच्छा लगता है। तो ये वीडियो मैं आप ही के फ़ायदे के लिए बनाता हूँ, क्योंकि एग्जीबिशन में जब मेरे पास सब्सक्राइबर आते हैं तो बड़ा कन्फ्यूजन होता है, भ्रमित हो जाते हैं वो ऑनलाइन देखकर इन सिक्कों के प्राइस। बहुत सारे ऐसे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहाँ पर इन सिक्के के प्राइस हज़ारों लाखों में डाले हुए हैं, जबकि 1975 से 1982 तक के सभी सिक्के कॉमन हैं, बिल्कुल कॉमन। 3-4 रुपए का सिक्का बिकेगा एक अच्छी कंडीशन का। लेकिन वहीं अगर ये खास सिक्के हैं जो कि इतनी आसानी से नहीं मिलते हैं, ये सिक्के वैल्यूएबल है, ये रेयर है, ये डाई वैरायटी तो रेयर है। इसकी मैं ऑक्शन की प्राइस भी आपको दिखाऊंगा जल्द ही। इन दोनों डाई वैरायटी सिक्कों की मैं एक सेपरेट वीडियो लाने वाला हूं और मैं ये भी दिखाऊंगा कि ये सिक्के काफ़ी बार ऑक्शन में बिक भी चुके हैं और कितनी कीमत पर बिके, बिके हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। आज की ये वीडियो कैसी लगी नीचे मुझे कमेंट करके बताना। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके उस बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबा दें ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके जो ऐसे कॉमन सिक्कों को खास समझ चुके हैं। और ये वीडियो उन लोगों तक भी पहुंचनी बहुत ज़रूरी है जो ऐसे कॉमन सिक्कों में से भी कुछ खास सिक्के कलेक्ट कर सकते हैं। आज की इस वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।
तो दोस्तों आज की ये वीडियो जानकारी कैसी लगी नीचे मुझे कमेंट करके बताना, और कॉइन बाजार वेबसाइट और एप्लीकेशन का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। तो अगर आप भी घर बैठे मंगवाना चाहते हैं अपने कलेक्शन के लिए रेयर कॉइन्स और नोट, तो कॉइन बाजार एप्लीकेशन और वेबसाइट पर आप विजिट करें।